कशिए स्फीट तगला कोशन दिखें कोशन नमर 26 तूप या इन जोनिक फ्रिम्ट कॉइंट न दिखिए सेट्मेंट थàoफ। नो दमीड पाइंट पॉइंट इन लिखें दाइगरांव करते हैं कि एक सरकल है कि जिसका सेंटर को सब्सक्राइव तो शरकल बिंटर लैक्त है ऑख गड़िया दो देने लिए लॉद राई ज्वाहँ जॉनिग मिड़ना मिड़ फॉइंट आफौर वाइश पाइव ठाइब फाहँ पर है सब्सक्राइब करने वाली लाइन उसके बाद में कहा जा रहा है सेंटर सेंटर पॉइंट पॉइंट ऑफ दा करिस्पॉंडिंग माइना राक यहां माइना राक यह जो एवी या जो बली होई यहां से अब इसके मिड़ पॉइंट से जाती है यहां पर चलिए आप इसका मिड़ पॉइंट से जाएगी यहां पर चलिए आप इसका मिड़ पॉइंट है अब इसको मिड़े रहे हैं चलिए यहां पर इसको मिड़ ले रहे हैं अब तंस्रक्शन कर लेने समझ दीजिए जॉइन ओ एंड ओबी जॉइन ओए यह एंड ओब इसको जॉइन कर ले रहे हैं यह जी डायग्राम आपको कंप्रीट हो गया और यह ओभी है क्या ओए और ओभी किया है रेडिया यह शरकल पी रेडिया से तो इक्कशन होगी चलि अब सोलुशन में पहले जो चीज़े दी लीट इसे भी लिख दिया तब भी ठीच है अब विखे इन विच इन जैसे सब्विड पॉयंट सी जामीड भॉइड ओफ कि दिखा अब क्या करेंगे हम चलिए दोरों प्राइग दिखाते हैं हमें प्रूफ क्या करना है कि यह जो कॉर्ड का मिड़ पॉइंट यानि वह है सब्सक्राइब करते हैं आए आथ में आधी करना है यहां बोस्कानल करना भी जो है निए यहां से प्सक्राइब के मिड़ पॉइंट है कि भूप करना है चलिए अधा प्छिए हम सबसे पर शिभ ले रहे हैं इन प्राइंगल कॉंद दिखा रहें है कि तो इसे प्रिंग ने जुए separate तब इहां पर देखिए सबसे पहले तो ओ इसकोल टू पी कैसे रेडिया इस सरकल की ना रेडिया यह उसके बाद एसे इकल टू बीची कि यह कैसे एकल टू बीची यह कैसे एकल टू बीची यह क्या है सी दा मिट पॉइंट ऑफ यह लिख द्यांगा सी जबिट पॉइंट ऑफ यह हो गया ठीक है और देखिए उसी क्या है टू बीची यह क्या है यह होंतने हैं यह संदेंगे देंगे 20 ट्राइंगल कि जब्लेश उसिता छूंटकर होगलो बी क्या होगे किस कंटीशन से बाई एससे साइटL राइड, congruency criteria से, ठीक है, दोनों triangle congruent होगे, अब जब दोनों triangle congruent होगे, तो हम CPCT से लिख सकते हैं, क्योंकि corresponding part equal होते हैं, हम CPCT से लिख सकते हैं, अंगल AOC, यह angle, और angle BOC, और यह angle, यह angle, यह angle हम लिख सकते हैं, CPCT से equal, तो लिख देंगे, एंगल AOC is equal to एंगल BOC, यह दुने एकको होगी कैसे, by CPCT, corresponding part of convient triangle, कोई दो triangle convient है, तो हमने CPCT property से एक एंगल AOC और एंगल BOC इकको दिखा दिये, अब हमने देखों, यहाँ पर प्रूफ करना है कि D जो है, वो RAB का midpoint है, तो देखिए, एक property होती है, कह सकते एक खेवराम होती है, कि कोई दो arc, जैसे यहाँ पर देखिए, एक arc देखें, बड़ी arc एक AB तो है, देखिए, AB यह बड़ी arc तो है, यहाँ point यहाँ D आगे तो देखिए, एक arc की होगी AD, एक arc की होगी AD, और एक arc की होगी BD, है न, तो एक property होती है, कि अगर कोई भी दो arc, center पर equal angle subtract करें, यह तो आगे पर आगे, आगे पर देखिए, आख AD से यह एंगल सब्टेंट होगी AD, और और आख BD से यहंगल सब्टेंट होगी, तो आख BD से यह बड़ी यह बड़ी, है यह बड़ी इक कोई, तो आगे पता होना चाहिए, अगर कूई दो arc है, अँन दोनों से center पर कोई भी दो आर्ख हैं कोई भी दो आर्ख हैं और दोनों सेंटर पर एक्वल अंगल कर रहे हैं तो यहां पर देखें आर्ख लिखना आर्ख लिखना है आर्ख रख लिख सकते आर्ख अपर लगाएं कि बढ़ा यहां लिख दे रहे हैं इस अंटर्फ आर्ख लिख लें बेख सब्सक्राइब आर्ब कोई अब लिख लिखते और इपार्ड और अर्गान पी यहां निख ले इन लिख ले रहे हैं और यहीं दिखेंगे therefore D is the midpoint of D is the midpoint of R D is the midpoint of R AB यह हो गया proof D is the midpoint of R AB यही proof करना है ठीक है? करें अ अ